कि मर्ता वो है जो जानदार होता है मैं तो बेजान हूं कि मेरी जान मेरे जिस्म में नहीं मुझे बचाले बेटे मुझे बचाले अरे चल्दी कर मर्दूद वरना तेरी मात जहनम में चली जाएगी कि मेरी तरस देखो देखो और बोलो क्या तुम खामोश गुलाव हो तुम खामोश गुलाव हो कहकशा छोड़ दो मेरे बाल कहकशा सबसे जयादा है कि बाद यी मेरा नाम कैसी जानता है ये कर दिन यह हो घृजए आधेенного हमोश को अ कि ऍ है महीं नहीं मेरी खामोश गुलाम हूं अब मुझे खामोस लने की कोई जरूरत नहीं हुआ अच्छा हुआ आप मुझे तलाश करते करते यहां पहुच गये दरसल मुझे आपती ही तलाश थी मगर यह सारा किस्सा क्या है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आता मैं सब समझा दूगा मगर यहां नहीं पहले मुझे यहां से ले चलिए के कश्छा इसकी आजजागी की कीमत हमने चुका भी है इसलिए इसे यहां से ले चलने में कोई हरत नहीं है आतिसवाज हम इस गुलाम को अपने साथ ले जा रहे हैं कीमत मुझे मिल चुपी है तुम इसे ले जा सकते हो मगर जाने से पहले इतना बताते जाओ कि वो राज क्या है कि आग तुमें जला क्यों नहीं सकी पर आज तो मुझे भी नहीं मादो क्योंकि आज का खेल मैंने नहीं किसी और ने दिखाया था कि और ने दिखाया था पेंच पातिश्बाज यह एक आज है राज के पीछे और एक अज़ चलो कि आओ मैं तो खुद को ही बड़ा आतिश बास समझता था मुगर यहां तो मेरे भी उस्ताद पड़े हैं अजि मुझ शक्त है कि जिस खामोश गुलाम को हम आजाद कराना चाहते थे यह गुलाम वो नहीं तुन्हें यह शक्त क्यों हुआ कर्शा क्योंकि हम्राज हर्फी की शर्थ के मुताबिक जजिराय ख्याबान के खामोश गुलाम को हम आजाद करा चुके हैं हाँ तो फिर तो फिर शहजादी तस्वीर तिलिसमी आइने की कैट से आजाद क्यों नहीं हुई अरे हाँ के कशा इस गुलाम ने तुम्हें नान लेकर क्या पुकारा हम अपना असल मकसर भूल गए तुम दोने एक बात और भूल रहे हो कौन सी बात है हम्राज हर्फी ने कहा था खामोश गुलाम का तालग शहजादी तस्वीर की आजादी से ही नहीं बलके कैकशा से भी है अरे हां हां वाके हम्राज हर्फी ने यही कहा था वहतर एक इस मुश्किल का हल हम शहजादी तस्वीर से ही पुछ लेते हैं तुम्हारी मुश्किल मैं समझ गई हूं आसर अगर समझ गई हो तुसका हल बताओ शहजादी तस्वीर गुलाम को वार से देखिया आका कहीं गुलाम के आजाद होने में कोई कसर तो नहीं रह गई कि देखो अलनाफिर कि कि अधिक गुलाम के हाथ तो अभी तक बंदे हुए है कि अरे खामोश गुलाम तो सत्मुची बड़ा शरीफ और खामोश तभीयक का है अब तक इसके हाथ बंदे हुए है कि अर्वियक का मुश है अलनासिर फारन इस गुलाम के हाथ खुल दो जी झाल झाल शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया मेरे महसीन शुक्रिया आसर केकशा अलनासर और तूतन सतना शेहजादी तस्वीर को उन्मे खबीष के तिलिस्मी आएने के खैद से आजाद कराने के लिए तुम सबका शुक्रिया और तुम्हारा भी शुक्रिया ऐ अजनभी गुलाम मैं नहीं जानती कि मेरे तिलिस्मी पैद से तेरा क्या तालुक था मगर तू मेरी आजादी का एहन सबब है शेहजादी तस्वीर तेरी शुक्रिया अदा करके गुलाम को शर्मिंदा ना करे शेहजादी मुझे खुशी है कि मैं तेरी विहाई का सबब बना मगर ये भी सच है कि इसी बहाने मैं उस गुलामों के सौदागर आतिश बात के चुंगल से आजाद हुआ इस दोरी खुशी में तो हमें जश्न मनाना चाहिए हम जरूर खुशी और जश्न मनाते कहकशा अगर सिंदबाद कावीश prante काई कारा लिया है खुदा का लाख को रखाद का जैशन और सासी का सिंदबात की आजदाभी का जैशन हमीं जरूर मैंनाना सो ही बेशक आगा सिंदबात की आदादी के बड़ी खुशखबरी हमारे लिए और तक दी ? एक खुशखबरी गुल्म जरमान के पास दी है आप सब के लिए क्या खुशवरी smash जो एक राज कोह सीने में ने महफोज है और इसी राज की हिफाज़त के लिए इस घुलाम जर्मान ने अपनी जबान पर हामुशी के ताले लगा लिये थे क्या ये वही राज है जर्मान जिससे तुम घुलामों के सौधागर आतिश बात के सामने जाहिर में ही करना चाहते थे चैंक है कि यहां कृधारि के लिए ओधाने के साहित मेन हैं थोगोगी भी कuttती हैं। अप्लाक सरवरी ने एक ऐसा खजाना ढून निकाला जो कारून के खजाने से कम ना था ताउन की जान लेवा बिमारी का शिकार होकर मरने से पहले आका अलफाक ने खजाने का नक्षा दो हिस्सों में महफूस करवा दिया खजाने के नक्षे के खातिर समुनुदरी लुटे रे का शाक विंग र्जाक ने तुम्हारे चचा अफ्लाक सरवरी को खतू कर दिया कि खाने का दूसरा नक्षा मैंने समंदर में फेक दिया और मेरी जबान ना खुल जाए इस डर से मैंने समंदर में छलांग लगा दी कि तुम वहीवुलाम हो जिसके बारे में हमारा घरमी ने बताया था हां कयकशा में और मुश्किलों ने अलिए रिंकिति न कि बदल्टी और मेरी जुनाक kingskin हो गई हे वर मांगाror जलमान अप्र edaniya यह मेरी बदनसीबी है मगर बदनसीबी का सायव अब उठ चुका है जर्मान तुम पूरी तरह आजाद हो हाँ मैं आजाद हूं मगर अपने आका अलफात सरवरी की बेटी कही कशा की खिदमत और हिफाज़त के लिए जर्मान समंदरी लुटेरा कज़ाग बिन रजब खजाने के लालच में जान का दूशंय बना हुआ है जदके मैं खुद नहीं जानती कि खजाना कहा है आपके इस घुलाम के अलावा और कोई नहीं जानता कि वर खजाना कहा है जिसके हगदल सिर्फ आप हैं मगर यह राज किसी पर जाहिर ना करना जर्मान हर जर्मान खजानी के लालत में लोग तुम्हारी जान के दुश्मन हो जाएंगे काजग बिन filmmakers के पास खजानी तक पहूंचने का आधा नक्षाली सी मोझी और बाकिका आधा नक्षा हासिल करने के लिए वो अपनी जान पर खेल खेल कर हमारा पीछा कर रहा है कि अगर कजाक को पूरा नक्षा मिल जाए तब भी वह ख़जाने तक नहीं पहुन सकेगा क्या यह कैसे मुम्किन है क्योंकि गुलाम जर्मान के बगएर ख़जाने का नक्षा पूरा होने के बावजूद दिया धूरा ही रहेगा अब अपने इस गुलाम को इजाज़त दिज जाता तब तक आपके खिदमत और हिफाजथ के लिए यह जर्मान के साथ जर्मान आपके चाहीं रहेगा अब सब्सक्राइन बाव Mick के पास पक्राइब जर्णिगार आ गई हमारी जर्णिगार वापस आ गई जर्णिगार खुदा का शुक्र है कि तू चक्माग जिनके पंजे से जिन्दा सही सलामत वापस आ गई हमने उस जालिम जिन चक्माग को वो सबक सिखा दिया है कि अब वो कवीले की किसी भी लड़की की तरफ आख उठाकर देखनी की जुर्यक्त भी नहीं करेगा वाह सिंदबाद तुमने तो कमाल कर दिया हम बता नहीं सकते कि जर्णिगार को दुबारा अपने सामने देखकर हमें कितनी खुशी हो रही है क्या पिश्खबरे अपने सर्दार को नहीं दोगे करणी जुगोष्ण कि पत्स बाइज और सब द दर जर्निगार वापस आ गई जांदरी वापस आगई इस इन खीश्न बाद आ की बेटी को वापस ले आ यह इस घंद टि अधिकुर्ट करने बच्ठी तर्मिक ने बच्चे सिंदबाद मैं किस जबान से अब तुम्हारा शुक्रिया अदा करूँ तुम्हारी वजह से आज एक बेबस बाप को उसकी खोईवी बैटी मिल गई जब निगार को बचा कर तुम्हारा शुक्रिया तो उस खोदा का अदा करो जिसने सही वक्त पर जकाला को मेरी मदद के लिए भेज़ दिया जकाला सर्दार जिंगारू तुम्हारा भी ऐसान मंद है शुक्र गुजार है इसमें ऐसान की क्या बात है जिंगारू मेरे मौसीन सिंवबाद के मदद करना मेरा फर्ष्ट था और अब एक फर्ष मैं भी आदा करना चाहता हूं फर्ष आपके सर्ज की बात कर रहें सर्दार जिंगारू वह फर्ष जो हर बाप के लिए उलाद के लिए कर्ज होता है और यह फर्ष यह कर्ज अदा करने में हर बाप खुशी मैसूस करता है सर्दार जिंगारू कहीं आप अपनी बेटी के हाथ पिले करने के बाद तो नहीं कर रहे हैं हाँ जकाला कभीले की रस्न के मुताबिक सिंदबाद और जर्निगार एक ऐसे मुकदस रिष्टे में बंद गये हैं जिसे तोड़ना गुना है अब मैं सिंदबाद और जर्निगार की जल से जल शाधी कर देना चाहता हूं मगर सेजार तुम तो जानते हो कि मैं जजीरे चक्मात में शाधी करने नहीं किसी और मकसद से आया हूँ अन्हुनी बात कभी होती नहीं और होने को कोई टाल नहीं सकता सिंदबाद हमारे कभीले की लड़कियां इतनी बेहया और बेगैरत बिल्कुल नहीं है कि वह किसी भी अजनभी इंसान के गले में फूलों का हार डाल दें जबकि वह कभीले की बर्सों पुरानी रस्म को अच्छी तरह से जानती हैं अगर जरनिगार ने तुम्हारे गले में खुलो का हार डाल कर तुम्हें अपना चोहर तसलीम कर लिया है तो हो सकता है इसमें वो खुदा की कोई मसलिहत हो या कुद्रत का कोई राच चुपा हो हां सेलबात तुम्हें शादी से इनका नहीं करना चाहिए सरदार जिंगाडू जब हर तरफ से इक्रार है तो मैं इंकार कैसे कर सकते हुआ सिंदबाद के मताबिक तुम दोनों शादी के बंदन में बंद गए हो मगर कभीले की पुरानी रस्न के मताबिक मिया बीवी मानने के लिए एक दूसरे को ये फूलों का हार डालना भी जरूरी है मुबारको मुबारको कभीले की रिवाज के मुताबिक सारी रस्मित पूरी हो चुकी है इसलिए अब तुम दोनों कभीले की रस्मित के मुताबिक भी मिया बीवी बन गए हो बाबा हर कदम पर मेरे शोहर की काम्यादी और उनकी लंबी उम्रे की दुआ कीजिए अल्ला सदा सिंदबाद को सलामत रखे और हर मुहीं पर काम्यादी दे और बेटी खुदा तुम्हें भी लंबी उम्र अता फर्माएगा नहीं बाबा मुझे लंबी उम्र नहीं चाहिए यह क्या कह रही हूं बेटी हाँ बाबा गुम्नाम लंबी जिन्दगी लेकर मैं क्या करूंगी मुझे तो ऐसी जिन्दगी चाहिए जिसमें मेरा नाम हो मैं लोगों की काम आ सकूँ और लोग मुझे सदा याद रखी मा बाप तो औलाद की खुश्या चाहते हैं बेटी इसलिए मैं तो यहीं दूआ करूंगा यह खुदा सदा तुम्हें खुश रखे और हर ने काम में तुम्हें काम्यावी अता करें शुक्रीया बाबा जकाला जकाला आप हमें दूआ नहीं देंगी जिसे सिंबाद जैसा शोहर मिला हो और सिंबाद को जर्निगार जैसी बीवी मिली हो उसे दुआउं की क्या जरूरत है हां फिर भी मैं दूआ करती हूं कि खुदा तुम दोनों को बहुत खुश रखे आओ कभिले के रस्म के मुताबिक मां जिम्बाद से भी दुआई लेलो जरूर्व जरूर आओ मेरे पास आओ कभिले की बेटी तुम हमसे दूर जा रही हो ना जर्निगार तु अपने बातों के परदे में अपने दिल की बात चाहे चुपा ले मेरे तुम हमसे नजर सब देख रही है कि तो कॉन सी कुर्बानी देने जा रही है सब लोग तुझे दुनखन के जोड़े में देख रहे हैं यह जीता जागता बदन जल रिक कफान ओड़ लेगा कफान ओड़ लेगा मगर तेरी कुर्बानी वेकार नहीं जाएगी जजीराय चक्माग जालीन जुनों के चुंगल से आजाद हो जाएगा जरूर आजाद हो जाएगा क्या हूँ मासिमा कुछ नहीं मैंने सब देख लिया है सब समझ लिया है सब जान चुकी हूँ सिंदबाद को अपना शोहर तसलीम करके तुने हम सब पर बड़ा एहसान किया है यह एक यादगार और अनोखी शादी है तुने सिर्फ सिंदबाद से ही नहीं अपने मकसद से भी शादी की है जर्मिगार कोई यह तबीला हमेशा याद रखेगा और जिंदगी भर तेरा एहसान मन रहेगा गले लगजा बेटी गले लगजा बेटी सिंदबाद जर्मिगार कल तक हमारी थी आज तुमारी हो गई जर्मिगार